Hello everyone, good evening to all of you. Once again welcome back on my YouTube channel Learn with Concept by Archana Vishwskarma. Now it's me signing in. Hope you all are good. As you know that कि हमारा क्वेश्चन पेपर का सीरीज चल रहा था बीएड फर्स्ट ईयर का as well as BEd second year का। मैंने बीएड फर्स्ट ईयर की पूरी क्वेश्चन सीरीज की एक प्लेलिस्ट बना दी है जिसमें आपको कोर्स वन से लेके कोर्स सेवन तक के सारे क्वेश्चन मिलेंगे। ठीक है, आप देख लीजिएगा, ईयर वाइज कर रखे हैं मैंने। और अभी हम बात करते हैं नेक्स्ट ईयर की। 2019 से 21 का पेपर है बीएड फर्स्ट ईयर का, और जो पेपर है वो कोर्स वन है ChildhoodAndGrowingUp, और जो क्वेश्चन पेपर है 2019 to 21 first year, full marks 80 marks का है और इसमें पासिंग मार्क्स वही 35 है और ड्यूरेशन 3 आवर्स है। टोटल यहाँ पे आपको 5 क्वेश्चन करने हैं। आंसर यानी 5 क्वेश्चन, किन्हीं 5 प्रश्नों के उत्तर दें और the questions are of equal value, सभी प्रश्नों की जो अंक है वो समान है। तो मैं यहाँ पे क्वेश्चंस रीड कर दे रही हूँ। इंस्ट्रक्शन की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे बस उतनी सी बात लिखी हुई है कि परीक्षार्थी यथासंभव अपने शब्दों में ही उत्तर दे। Now I will start my question. First question दे रखा है, discuss the principle of growth and development, यानी कि वृद्धि और विकास के सिद्धांतों की चर्चा कीजिए। Now question number 2 is that describe the needs and problems of adolescents, किशोरों की आवश्यकताओं एवं समस्याओं की व्याख्या कीजिए। Now we can proceed on the next question, question number 3। Question number 3 दे रखा है आपको, explain the importance of heredity and environment in growth and development, वृद्धि और विकास में वंशानुक्रम और वातावरण के महत्व की व्याख्या करनी है आपको। Now question number 5 is that what do you mean by individual differences, discuss the areas and educational implications of individual differences. व्यक्तिगत विभिन्नता से आप क्या समझते हैं, व्यक्तिगत विभिन्नता के क्षेत्र एवं शैक्षिक निहितार्थों की चर्चा कीजिए या करें। Question number 5, discuss any one theory of intelligence, write its educational implications. बुद्धि के किसी एक सिद्धांत की चर्चा करें, इसके शैक्षिक निहितार्थ को लिखें। Question number 6, explain the process of creativity, what are the role of teachers in enhancing creativity. सृजनात्मकता की प्रक्रिया की व्याख्या करें, सृजनात्मकता को बढ़ाने में अध्यापक की क्या भूमिका है, question mark. Now question number 7 is that what is mental health, question mark, describe the educational programs to promote the mental health. मानसिक स्वास्थ्य क्या है, मानसिक स्वास्थ्य को बढ़ाने वाले शैक्षिक कार्यक्रमों की चर्चा करें। This, uh, that is the question 7। Now last question, question number 8, write short notes on any two of the following. निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है। यहाँ पे आपको 3 दे रखा है, ए बी सी। ए दे रखा है इमोशनल डेवलपमेंट या सांवेगिक विकास, बी दे रखा है गिफ्टेड चिल्ड्रन या प्रतिभाशाली बच्चे, and the C is the defence mechanism या प्रतिरक्षात्मक युक्तियां। So kindly watch this video, you can help, you can take the help from this video. So thanks for watching the video. Signing off, Learn with Concept by Archana Vishwskarma.